हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे JUNIOR STAFF NURSE का मेरिट कट ऑफ कितना होगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने हमें कमेंट सेक्शन में बोला था कि JUNIOR STAFF NURSE के बारे में भी जो है वो बताना कि आखिर जो है बच्चों के कितने मार्क्स आए हैं, शेयर कितने बच्चों ने किए हैं। तो ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो इस वीडियो में आपको हम ये बताएंगे कि आखिर जो है JUNIOR STAFF NURSE के जिन्होंने एग्ज़ाम दिए हैं उनमें से कितने लोगों ने हमें जो है कंटेक्ट किया और अपने मार्क्स शेयर किए, उनके बारे में बात करेंगे। और उसके बारे, उसके बाद आपको ये बताएंगे कि हाईएस्ट कितने नंबर हमें देखने को मिले, और साथ में ये भी बताएंगे कि आखिर जो है कट ऑफ कितना हो सकता है, लास्ट कट ऑफ, सबसे कम कट ऑफ कितना हो सकता है। तो जुड़े रहे वीडियो के साथ और लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें। तो हमें लगभग 41 बच्चों ने कंटेक्ट किया था, अ, उसके लिए, JUNIOR STAFF NURSE के लिए, जिन्होंने JUNIOR STAFF NURSE का जो एग्ज़ाम दिया था, यानी कि 41, 41 बच्चों ने हमें जो है कंटेक्ट किया था। तो इसमें से जो ज़्यादातर बच्चे थे तो उनके मार्क्स जो थे वो कहीं ना कहीं 60 से 70 के बीच में थे। अ, बच्चों के मार्क्स कम भी हो सकते हैं, क्योंकि, अ, जिन बच्चों के मार्क्स कम होंगे तो शायद वो थोड़ा, अ, शेयर करने में उनको थोड़ा दिक्कत आ रहा हो और वो नहीं बता रहे हों कि उनके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो अगर बात की जाए, हमारे पास जो ज़्यादातर बच्चों के मार्क्स थे वो 60 से 70 के बीच में थे, और इनमें से जो 10 बच्चे थे, 41 में से 10 बच्चे थे, उनके मार्क्स जो थे वो 70 से 80 के बीच में थे। तो अगर हम बात की जाए, 10 बच्चों के मार्क्स जो थे वो 70 से लेके 80 के बीच में थे, और बाकी बच्चों के जो मार्क्स थे, बाकी बच्चों के जो मार्क्स थे वो थे 60 और 70 के बीच में थे, और लगभग 10 बच्चों के मार्क्स जो थे वो पचा-, 40 से 50 के बीच में भी थे। तो आप समझ पा रहे होंगे कि लगभग 10 बच्चों के मार्क्स जो थे वो 40 के 50 के बीच में है, और बाकी जो बचे हुए हमारे पास 20 बच्चे हैं उनके मार्क्स जो हैं 60 से 70 के बीच में है, और 10-11 बच्चों के जो मार्क्स थे वो 70 से 80 के बीच में थे। और जो हाईएस्ट मार्क्स देखने को मिले वो थे 82 मार्क्स। तो आप ये मान के चल सकते हैं कि जो 82 मार्क्स हैं वो हाईएस्ट स्कोर रह सकता है। और वहीं अगर कट ऑफ की बात की जाए तो वो कहीं ना कहीं 60 तक जो है, कम से कम कट ऑफ, जो सबसे लो कट ऑफ जाएगा वो 60 तक जाएगा। तो आप ये मान के चल सकते हो कि जो सबसे कम कट ऑफ है वो है 60, यानी कि 60 मार्क्स।
For JUNIOR STAFF NURSE। तो जिन बच्चों के 60 से अबव हैं, अबव देन 60, तो वो अपने आप को जो है सेफ मान सकते हैं कि वो मेरिट लिस्ट में आ जाएँगे आसानी से। और ये जो मार्क्स हम बता रहे हैं आपको, ये जो है जनरल के लिए हैं, यानी कि ओपन मेरिट के लिए हैं। इसमें कोई भी रिजर्व कैटेगरी का कोई मकसद नहीं है, ना ही कोई रिजर्व कैटेगरी के लिए हम बात कर रहे हैं। ये जो है हम ओपन मेरिट की बात कर रहे हैं और रिजर्व के लिए हमें किसी बच्चे ने स्पेशली नहीं बताया कि वो रिजर्व कैटेगरी से है, तो जिसकी वजह से हमें ये अभी तक कंफर्म नहीं हो पाया कि कैटेगरी का मेरिट कितना जाएगा अलग-अलग कैटेगरीज का। तो आप ओपन मेरिट को मान के चल सकते हैं कि जो सबसे कम कट ऑफ जाएगा वो 60 मार्क्स जाएगा। तो जो 60 से अबव जिनके मार्क्स जिन्होंने स्कोर किए हैं वो ओपन मेरिट में जो है अपने आप को सेफ मान सकते हैं और मान सकते हैं कि वो उनका जो नंबर है वो मेरिट लिस्ट में आएगा, उनको जो है मेरिट लिस्ट में देखने को मिलेंगे वो। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल रही तो लाइक ज़रूर करें और प्लीज़ जो है चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्यों क्योंकि सारे बहुत ज़्यादा जो व्यूअर हैं वो सिर्फ वीडियोस को देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो और ज़्यादा हो और हम आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लेते लेके आते रहें। धन्यवाद।